दोस्तों, एक तरफ जहाँ बिहार में चुनावी साल होने के कारण नौकरियों पर नौकरी निकल रही है, हर विभाग में निकल रही है, बहुत तेज़ी से काम वहाँ पे चल रहा है नौकरियों का। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार जो है, जो सीएम योगी जी घोषणा किए थे कि सभी विभागों में सरकारी रिक्त पदों, सरकारी नौकरी के रिक्त पदों पर जो है जल्द से जल्द विज्ञापन जारी किए जाएं। छात्रों ने उम्मीद लगा रखी थी कि बेसिक शिक्षा विभाग में, हालांकि वहाँ डी ए डी एल एड और बी एड का प्रकरण अभी चल रहा है, वहाँ से भी कुछ नौकरी आएगी। अभी कल के समाचार पत्र में भी था, एक लाख छब्बीस हज़ार पद बेसिक शिक्षा विभाग में रिक्त हैं। लेकिन आज यानी कि कल शाम को एक वायरल हुआ मैसेज की शिक्षा मंत्री ने जो है स्टेटमेंट दिया है, मीडिया के सामने स्टेटमेंट दिया है कि हमारी अभी कोई योजना नहीं है प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। इससे जो डीएलएड किए हुए छात्र हैं उनके लिए काफ़ी चर्चा का विषय रहा ये सभी व्हाट्सएप ग्रुप में और सोशल मीडिया में, और एक ही झटके में सरकार ने उनके सपनों को तोड़ दिया। देखिए, यहाँ पे छात्र जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए चार दिन से धरना दे रहे थे, लगातार धरना दे रहे थे। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए अनिवार्य diploma in elementary education DElEd छात्रों को लग रहा था कि अब बीएड बाहर हो गया है तो जो वैकेंसी आएगी उससे हमारी नौकरी मिलने की राह आसान हो जाएगी। लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे थे, चुनावी साल का फ़ायदा लेने की कोशिश कर रहे थे कि किसी न किसी तरह से विज्ञापन जारी हो जाए और इसकी प्रतीक्षा कर रहे थे। इसके लिए प्रयागराज में धरना स्थल पर चार दिन से धरना दे रहे थे। धरना रात में भी चल रहा है। गुरुवार शाम को धरने पर बैठे प्रशिक्षितों ने धरना स्थल से सुभाष चौराहे तक कैंडल मार्च निकाला। डीएलएड प्रशिक्षित मोर्चा के अध्यक्ष रजत सिंह ने बताया कि बेसिक शिक्षा मंत्री ने प्राथमिक भर्ती नहीं दिए जाने का बयान मीडिया में दिया है। बयान के विरोध में प्रशिक्षित अभ्यर्थियों ने कैंडल मार्च निकाला। मोर्चा अध्यक्ष ने कहा कि जब प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन नहीं नहीं दिया जाना है तो डीएलएड प्रशिक्षण कोर्स चलाया ही क्यों जा रहा है, इसे बंद कर देना चाहिए। यही वो मैसेज है जिसने जो है छात्रों का दिल तोड़ दिया। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री संदीप सिंह का बयान है, बाकायदा इसका वीडियो भी अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा किसी चैनल पे वीडियो इसका अवेलेबल है, जिसमें उन्होंने साफ साफ कहा है कि हमारी अभी कोई योजना नहीं है नई शिक्षक भर्ती लाने की। जो पुरानी शिक्षक भर्तियां हैं हम उन्हीं पर ध्यान केंद्रित करना चाह रहे हैं। अब पुरानी शिक्षक भर्ती कौन सी है? उनहत्तर हज़ार वाली शिक्षक भर्ती है, उसमें कुछ केस फंसे हुए हैं, करीब एक हज़ार छात्रों की भी ज्वाइनिंग उसमें होनी है, तो वो उसी में उलझे रहना चाहते हैं। नई शिक्षक भर्ती लाने के मूड में बिल्कुल नहीं है। छः अक्टूबर को पत्थर गिरजाघर प्रयागराज में प्रदर्शन होगा और ज़बरदस्त प्रदर्शन होगा। प्राथमिक शिक्षक भर्ती हेतु महाधरना प्रदर्शन करने की योजना छात्रों की है और इस मैसेज को छात्रों तक पहुंचाने के लिए, इस वीडियो को शेयर करने के लिए और इस पर वीडियो बनाने के लिए छात्रों ने ये मैसेज भेजा है। सुबह 11 बजे से आज ट्विटर अभियान भी है। ट्विटर अभियान का सब्जेक्ट देख लीजिए, क्या लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसी तरह से लिख के ट्विटर अभियान में शामिल होना है छात्रों को। महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 35 प्रतिशत आरक्षण, ये 35 प्रतिशत आरक्षण कौन दे रहा है? मध्य प्रदेश की सरकार देने जा रही है। 18 साल तक मध्य प्रदेश में शासन करने के बाद अब सरकार को महिलाओं की याद आई है कि महिलाओं को भी आरक्षण मिलना चाहिए। मध्य प्रदेश सरकार ने वन विभाग को छोड़कर राज्य सरकार की नौकरियों में महिलाओं को 35 प्रतिशत आरक्षण देने के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इसके लिए मध्य प्रदेश सिविल सेवा महिलाओं की नियुक्ति के लिए विशेष प्रावधान नियम उन्नीस सौ सत्तानवे में संशोधन किया गया है। अधिसूचना के अनुसार किसी भी सेवा नियम में सीधी भर्ती के चरण में राज्य के अधीन सेवा वन विभाग को छोड़कर में सभी पदों पर 35 प्रतिशत पदों पर आरक्षित किया जाएगा, जिसमें आपकी शिक्षक भर्ती भी आएगी। मध्य प्रदेश के स्टूडेंट सरकार से काफ़ी नाराज़ हैं। जो इन्होंने वर्ग टू वर्ग थ्री के लिए एमपी टेट करवाया था, उसके बाद इन्होंने उसकी मुख्य परीक्षा नहीं करवाई और इलेक्शन आ गया। मध्य प्रदेश को भी बिहार सरकार से कुछ सीखना चाहिए, जिस तरह से बिहार सरकार ने तेज़ी के साथ परीक्षाएँ करवाई हैं। इनके पास तो काफ़ी टाइम था, एमपी टेट काफ़ी पहले इनका हो चुका है। अगर ये शिक्षक भर्ती देने के मूड में होते इलेक्शन से पहले तो ज़रूर दे देते, लेकिन अब जब नवंबर में वहाँ पे इलेक्शन है अगले महीने, तो ये इस तरह की लालीपाप दे रहे हैं, चुनावी लालीपाप। तो इसको तो सब जानते ही हैं। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला ने गुरुवार को राज्य में महिलाओं को नौकरी में 35 प्रतिशत आरक्षण देने के फैसले को चुनावी लालीपाप करार दिया है। उन्होंने पूछा कि महिलाओं को आरक्षण देने की बात साढ़े अट्ठारह साल से अभी तक याद क्यों नहीं आई, क्योंकि बीजेपी वहाँ पर साढ़े अट्ठारह सालों से शासन कर रही है। बीच में डेढ़ साल के लिए कांग्रेस आई थी, उसके बाद से बीजेपी ही वहाँ चल रही है। दोस्तों, बीएड डिग्रीधारी छात्रों के लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि आपका जो केस वगैरह चल रहा है, प्रयास आप लोग कर रहे हैं कि एक जो है गवर्नमेंट, अगर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है तो गवर्नमेंट अध्यादेश लाकर जो है इस बीएड को प्राथमिक में एलिजिबल करवा सकती है। आप सबका प्रयास ठीक है, सराहनीय है, आप सब प्रयास करते रहिए, लेकिन आपको अन्य ऑप्शन के बारे में भी आप सोचना चाहिए।
सबसे अच्छी वैकेंसी आपके लिए होती है टीजीटी। आप टीजीटी में जा सकते हैं, एलटी ग्रेड में जा सकते हैं, जीआईसी प्रवक्ता में जा सकते हैं, और जो नेट क्वालिफाइड है वो असिस्टेंट प्रोफेसर का अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा स्टेट्स के बाहर भी निकलना पड़ सकता है, क्योंकि टीजीटी पीजीटी की वैकेंसी स्टेट के बाहर ज़्यादा आ रही है, UP में कम आ रही है। अभी यही अन्य स्टेट के छात्रों को भी मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आपकी स्टेट में वैकेंसी नहीं आ रही तो आप किसी दूसरे स्टेट में भी अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ अपने कुछ अवसर देख सकते हैं। और कुछ वैकेंसी जो सेंट्रल लेवल पे आती हैं, जैसे कि ई एम आर एस की वैकेंसी आई है, अच्छी खासी वैकेंसी है, आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। डी ट्रिपल एस बी में वैकेंसी आई है, उसकी तैयारी आप कर सकते हैं। तो इस तरह की परीक्षाओं की तैयारी आप कर सकते हैं। के वी एस और एन वी एस में भी वैकेंसी जल्द ही आने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक चीज़ छूट गया है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। बिहार STET रिजल्ट पर देखिए, बिहार STET रिजल्ट पे हम इतना ही कहेंगे कि सरकार ने जो आनन फानन में रिजल्ट दिया है और ओबीसी कैंडिडेट को पहले पास करके जो फेल किया, ये सरकार की नीति सही नहीं है। और यहाँ पे जो रिजल्ट आया है 79.9% जो रिजल्ट आया है, ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। और इसमें सबसे ख़राब जिस विषय का रिजल्ट गया है वो है संगीत का, क्योंकि वहाँ पे 47% ही, ही करीब रिजल्ट आया है। तो संगीत विषय में काफ़ी लोग फेल हो गए हैं और संगीत विषय का जो ओवरऑल रिजल्ट है वो तो बेकार गया ही गया, लेकिन CP Smart Classes का रिजल्ट बहुत अच्छा गया है। अभी तक का सबसे अच्छा रिजल्ट गया है। बहुत ही कम छात्र यहाँ पर फेल हुए हैं। मैक्सिमम छात्र 90% से ऊपर छात्र यहाँ पे क्लास करने वाले पास हुए हैं, जिसका मैंने यूट्यूब पे आप सबको दिखाया था। तो दोस्तों जो बीपीएससी का एग्ज़ाम है उसके लिए जुड़े CP Smart Classes से और बीपीएससी में अपना चयन सुनिश्चित करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।